हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube channel BDRD tutorial में। और मैं आशा करता हूँ कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे, सकुशल होंगे और अपनी लाइफ में बहुत बहुत खुश होंगे। और आपके उत्तम स्वास्थ्य और आपकी हैप्पीनेस की मैं हम्म, कामना करता हूँ और आई आई होप कि आप सब लोग अपनी लाइफ को अच्छे से जी रहे होंगे। तो हाँ, अपनी Ind AS की वीडियोस को आगे बढ़ाते हुए आज मैं कवर करने वाला हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Ind AS, जो कि है Ind AS 115, that is revenue from contracts with customers. ये एक न्यूली इनकॉर्पोरेटेड Ind AS है और आ, इस Ind AS को शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा पास्ट में लेके जाना चाहूँगा, जहाँ हमने सबसे पहले इलेवेंथ क्लास में रेवेन्यू Recognition कॉन्सेप्ट पढ़ा था एंड उसके बाद सीए या ग्रेजुएशन करते टाइम हमने ए एस नाइन जो कि रेवेन्यू पे बेस्ड स्टैंडर्ड था, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड था, वो पढ़ा था। उसके बाद हमारे सिलेबस में, सीए के सिलेबस में या ग्रेजुएशन के सिलेबस में थोड़ा चेंजेस आए थे और Ind AS 18 हमने पढ़ा था, revenue from, revenue from sale of goods and services. And उसके बाद अब ये न्यूली इनकॉर्पोरेटेड Ind AS 115 आया है, जो कि, जिसका कि स्कोप जो है बहुत ही वाइडर है एंड इसमें कुछ सर्टेन क्राइटेरियाज हैं जो आपको फुलफिल करने होते हैं in order to recognise revenue. And basically ये Contracts पे आधारित है जो कि आपने एंटर किया है विद customers के साथ for sale of goods and for the performance of service. So आइए चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों का बहुत बहुत आभारी हूँ, आपके, आप सभी के सहयोग से आ, मुझे प्रोत्साहन मिलता है कि मैं और वीडियोस डाल सकूँ। एंड प्लीज़ इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कुछ भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन अगर आप चाहते हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। और एक ज़रूरी बात वीडियो शुरू करने से पहले, अगर आप इस वीडियो को अंग्रेज़ी में देखना चाहते हैं, if you want to view this video in English, you can go into the description box of this video and I have uploaded the link of the English video there, and by clicking on the following link you can view this video in English language as well. So आइए चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो <coughs> जो सबसे पहले इस Ind AS का ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि हमारा रेवेन्यू कितना रिकॉग्नाइज होगा, क्या क्या उसका नेचर रहेगा, क्या अमाउंट रहेगा, क्या टाइमिंग पे वो रिकॉग्नाइज रहेगा and what are the reporting requirements. ये सब हमें इस Ind AS का ऑब्जेक्टिव है। एंड क्या क्या कैश फ्लोज अराइज होंगे जब आप एक Contract जो है वो एंटर करते हैं एक customer के साथ। नाउ मूविंग ऑन, हमारा जो Applicability है, ये Ind AS जो है वो सब पे एप्लीकेबल रहेगा।
एक्सेप्ट कुछ uh, चार पाँच कंडीशंस रहेंगी जिसपे नॉन एप्लीकेबल रहेगा ये Ind AS. तो सबसे पहला Ind AS 116 that is leases, उसके बाद Ind AS 104 insurance Contracts जो कि एक uh, अलग ही Ind AS है फॉर इंश्योरेंस Contracts के लिए। एंड उसके बाद Ind AS 109, 110, 111, Ind AS 27, Ind AS 28, इस पे भी ये एप्लीकेबल नहीं रहेगा। एंड कोई नॉन मॉनेटरी एक्सचेंजेस है between entities in the same line of business, या आप कह सकते हैं कि कोई बार्टर सिस्टम है between same line of barter barter system exchange है in the same line of business, तो उस पर भी ये Ind AS जो है वो एप्लीकेबल नहीं रहेगा। Now moving on, जो ये रेवेन्यू है, रेवेन्यू कैसे रिकॉग्नाइज होगी, इसके लिए उस ट्रांजैक्शन को या उस कॉन्ट्रैक्ट को जो है, उस ट्रांजैक्शन को अगर हम सिंपल शब्दों में कहें तो पांच कंडीशंस या पांच स्टेप्स से गुजरना पड़ेगा, जिसके बाद वो अब आपके बुक्स में या आप रिकॉग्नाइज उस रेवेन्यू को कर सकते हैं in the books of account. तो कौन-कौन से आ, ये पांच स्टेप हैं। सबसे पहला स्टेप रहेगा identifying the identifying the contracts with a customer. तो सबसे पहले आपको customer के साथ जो भी आप Contracts में एंटर कर रहे हैं उसको आइडेंटिफाई करना होगा और ये देखना होगा कि क्या वो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो सर्टेन क्राइटेरियाज और <clears throat> certain parameters जो है वो फुलफिल कर रहा है, जिससे कि वो आगे रेवेन्यू रिकॉग्निशन का एक पार्ट बन सके। सेकंड, हमें ये आइडेंटिफाई करना होगा कि क्या-क्या सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशंस हैं उस कॉन्ट्रैक्ट में। जब एक बार अगर कॉन्ट्रैक्ट उस कंडीशंस को सेटिस्फाई कर लेता है तो हमें ये देखना होगा कि कौन-कौन सी सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशंस जो है वो मौजूद हैं इन द कॉन्ट्रैक्ट, एंड उसी के अकॉर्डिंग हमें जो है वो थर्ड स्टेप जो कि ट्रांजैक्शन प्राइस जो है वो कंप्यूट करना होगा। एंड uh, अगर जब हम ये uh, पता कर लेते हैं कि कितनी <clears throat> सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशंस हैं तो उसी के अकॉर्डिंग जो है हम ट्रांजैक्शन प्राइस को एलोकेट कर देंगे सेपरेटली। एंड जो फिफ्थ और फाइनल स्टेप होगा वो होगा रिकॉग्नाइज रेवेन्यू व्हेन और व्हेन और as each performance obligation is satisfied. तो इसका एक बहुत ही अप्रोप्रिएट एग्जांपल मैं दे देता हूँ। सपोज एक कार बिल्डर है, सॉरी एक कार मैन्युफैक्चरर है, एंड उस कार मैन्युफैक्चरर के पास आप जाते हैं एंड वो आपको बोलता है कि मैं आपको स्विफ्ट की एक गाड़ी डिलीवर करूँगा इतनी कॉस्ट पे, एंड उसके बाद मैं आपको एक मेंटेनेंस एंड रिपेयरिंग सर्विस दूंगा एनुअल एनुअली, जो कि आपकी तीन साल तक वैलिड रहेगी। एंड उसके बाद अगर आप उस सर्विस को एक्सटेंड कराना चाहते हैं तो there will be a product warranty card, जिसके लिए आपको हर साल कुछ एक अमाउंट पे करना होगा एंड ये आपकी अगले पाँच साल तक के लिए भी एक्सटेंड हो जाएगी। तो जैसे कि आप इस केस में देख सकते हैं कि तीन परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशंस हमारी आइडेंटिफाई हो जाती हैं। सबसे पहले तो जो आप कार खरीद रहे हैं उस कार मैन्युफैक्चरर से वो उसकी जो रेवेन्यू रिकॉग्नाइज होगी। देन उसके बाद जो आप एनुअल पेमेंट्स कर रहे हैं for the repairing and maintenance budget, उसकी जो है वो हर साल की पेमेंट जो है वो रिकॉग्नाइज होगी, उस, उसकी जो हर साल की रेवेन्यू होगी वो कार मैन्युफैक्चरर की बुक्स में जो है वो रिकॉग्नाइज होगी। एंड देयर आफ्टर अगर आप चाहते हैं कि आप उस प्रोडक्ट वारंटी कार्ड को एक्सटेंड करें तो हर साल आपको कुछ अमाउंट पे करना पड़ेगा और अकॉर्डिंगली जो कार मैन्युफैक्चरर है उसकी बुक्स में वो अमाउंट जो है वो रिकॉग्नाइज हो जाएगा, जो अमाउंट ऑफ रेवेन्यू है वो रिकॉग्नाइज हो जाएगा। तो यही वो कहना चाहते हैं कि ट्रांजैक्शन प्राइस जब हम डिटरमाइन कर लेते हैं और उसी के अकॉर्डिंग हम ट्रांजैक्शन प्राइस को फोर्थ स्टेप में बांट देते हैं सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन में, जैसा कि हमने इस केस में देखा। एंड उसी के अकॉर्डिंग जो है वो हमारी रिकॉग्नाइज हो जाती है जैसे जैसे हर एक परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन जो है वो सेटिस्फाई होती जाती है। नाउ मूविंग ऑन, तो इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं सिर्फ पहला step, identifying the contracts with the customer, and आगे की वीडियोस में हम ये सारे स्टेप्स कवर करेंगे एंड इससे रिलेटेड जो भी प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हैं उनको भी कवर करेंगे ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो अच्छे से और पॉलिश हो सकें। Now moving on to the next slide, हमारा जो पहला स्टेप है वो है identifying the contracts with the customer. Now सबसे पहले हमें Contract की जो है वो डेफिनेशन देखनी होगी। So a contract is an agreement between two और मोर पार्टीज। तो सबसे पहले essential feature of a contract क्या है कि कम से कम दो या उससे ज़्यादा से ज़्यादा पार्टीज होने चाहिए और उनके बीच में एक एग्रीमेंट होना चाहिए that creates enforceable rights and that and obligation और and obligations and specifies that enforceability is a matter of law. Enforceable rights means कि दोनों पार्टियों का एक दूसरे पे समान अधिकार होगा। इन केस अगर कुछ लॉस या डिफ़ॉल्ट होता है या मैल फंक्शन होता है किसी भी आइदर पार्टी से, तो जो दूसरी पार्टी है, जो अग्रीव्ड पार्टी है, वो राइट टू कंपनसेशन या राइट टू डैमेजेस के लिए दूसरे को हम्म, बोल सकती है, दूसरे को दूसरे को कटघरे में खड़ा कर सकती है। तो ये राइट्स आपके, ये राइट्स दोनों पार्टीज के रहेंगे। एंड जो आपका Contract है वो वर्बल भी हो सकता है, रिटन भी हो सकता है या implied by an entities customer business practices. तो अगर कोई बहुत पुराने बिजनेस पार्टनर्स हैं, उनके बीच में एक अच्छा म्यूचुअल एग्रीमेंट है, अंडरस्टैंडिंग है, तो उनके अकॉर्डिंगली जो उनकी एग्जिस्टिंग बिजनेस प्रैक्टिसेस चल रही है उसके अकॉर्डिंग भी जो है वो Contract जो है वो Contract जो है वो साइंड अप या एग्रीमेंट के में दोनों पार्टीज जो है वो एंटर कर सकते हैं। Now moving on, we have the duration. Duration क्या होगी Contract की, ये जानना भी बहुत ज़रूरी है। एंड um, तो सबसे पहले uh, हो सकता है किसी भी Contract की कोई फिक्स ड्यूरेशन ना हो एंड uh, वो Contract जो है वो किसी भी टाइम जो है टर्मिनेटेड हो सके, हो सकता है या मॉडिफाइड हो सकता है by either party at any time. या फिर um, एक ड्यूरेशन हो जो कि हर साल रिन्यू होती रहे और ऑटोमेटिकली पीरियोडिक बेसिस पे, हर साल तो नहीं बोलूँगा बट ऑटोमेटिकली रिन्यू होती रहे पीरियोडिक बेसिस पे which is specified in the Contract. So पहला केस देख लेते हैं कि कोई फिक्स ड्यूरेशन नहीं है एंड कैन बी टर्मिनेटेड और modified by other party at any time. Suppose at the time of inception of Contract आप जो कंडीशंस पर एग्री हुए थे दोनों पार्टी, थोड़े टाइम बाद जाके पता चलता है कि एक पार्टी जो है वो उस टाइप के गुड्स जो है वो मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चर या प्रोड्यूस नहीं कर रही है, डिलीवर नहीं कर रही है, वो सर्विस जो है वो एक्सपेक्टेड सर्विस जो है वो नहीं दे रही है दूसरी पार्टी को, या जो कंसिडरेशन अमाउंट मिलना था उनको at the end of specified time वो uh, जो है सर्विस प्रोवाइडर को और गुड सेलर को नहीं मिला है। तो इस केस में uh, इस Contract की कोई ड्यूरेशन नहीं होगी और जो है वो आइदर पार्टी क्या है टर्मिनेट कर सकती है या मॉडिफाइड कर सकती है किसी भी टाइम पे। एंड ऑटोमेटिकली रिन्यू का अगर हम कोई लाइव बेस्ट एग्जांपल बताएँ तो जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि कार मैन्युफैक्चरर है वो आपको ऑफर करता है कि तीन साल मैं आपको रिपेयर एंड मेंटेनेंस की सर्विस दूँगा एंड अगर आप इस सर्विस को एक्सटेंड करना चाहते हैं तो आपको एक प्रोडक्ट वारंटी कार्ड मिलेगा जिसकी आपको पेमेंट हर साल करनी होगी और तब ये पाँच साल के लिए और एक्सटेंड हो जाएगा। तो <clears throat> जो आपका ये Contract है उस कार मैन्युफैक्चरर के साथ, ये हर साल जो है वो रिन्यू होता रहेगा जब तक कि आप इसे खुद ख़त्म नहीं कर लेते हैं। नाउ मूविंग ऑन, जो एक Contract है, जो एग्रीमेंट है, वो तब तक माना नहीं जाएगा जब तक दोनों पार्टीज के पास आ, आ, एक इन्फोर्सेबल राइट हो to terminate a wholly unperformed contract without compensating the other party. और जो Contract है वो होली अनपरफॉर्म्ड कब माना जाएगा? जब कुछ कंडीशंस हैं वो फुलफिल होंगी। तो क्या है वो कंडीशंस, आइए देख लेते हैं। ना the first condition is the entity has not yet transferred any promise goods और services to the customer. Entity ने जो है वो ट्रांसफ़र नहीं करे हैं एनी प्रॉमिस गुड्स, जो भी प्रॉमिस गुड्स हुए थे या सर्विसेज हुए थे customer को। एंड बी The entity has not yet received and is not entitled to receive any consideration in exchange for promised goods or services. तो इस केस में जो है आइदर पार्टी के पास राइट होता है, इन्फोर्सेबल राइट होता है कि आप जो Contract है, जो होली अनपरफॉर्म्ड Contract है, वो टर्मिनेट कर सके। एंड होली अनपरफॉर्म्ड Contract क्या होता है, अगर ये दो कंडीशंस मेट कर जाती है तो आप अगर क्लॉज ए देखेंगे तो ये जो है वो customer के पॉइंट ऑफ व्यू से आ, माना जाएगा कि उसको जो है वो कुछ भी प्रॉमिस गुड्स नहीं मिले हैं या सर्विसेज नहीं मिली है सर्विस प्रोवाइडर के द्वारा। एंड जो बी क्लॉज है वो देखा जाएगा for the good seller and good seller and for service provider कि उसको कोई भी पेमेंट जो है वो रिसीव नहीं हुई है या कोई भी पेमेंट जो है वो रिसीव नहीं होने वाली है in exchange for promise goods और सर्विसेज। <coughs> यहाँ कुछ पॉइंट, सॉरी, यहाँ कुछ पॉइंट्स जो हैं वो ध्यान रखने की ज़रूरत है कि both the conditions, conditions should be satisfied, दोनों कंडीशंस जो हैं वो सेटिस्फाई होने चाहिए और अगर uh, एक भी कंडीशन जो है वो फुलफिल नहीं होती है तो ये नहीं माना जाएगा कि Contract जो है वो अनपरफॉर्म्ड है। नाउ आगे बढ़ते हैं अगली स्लाइड पे। तो Recognition of Revenue कब होगा? Recognition of Revenue तब हो सकता है, मतलब ये जो फर्स्ट स्टेप है उसका क्राइटेरिया तब फुलफिल हो पाएगा जब जो Contract है वो पांच क्राइटेरिया को जो है वो फुलफिल कर ले। तो आइए चलिए हम देख लेते हैं कि वो पांच क्राइटेरिया क्या हैं जिनको मैंडेटरी फुलफिल करना होगा एंड सारे के सारे जो क्राइटेरिया जो है वो फुलफिल होने चाहिए। तो सबसे पहले तो Contract को जो है वो अप्रूव कर रखा हो बोथ the parties ने या जितनी भी पार्टीज हैं उस एग्रीमेंट की उस एग्रीमेंट को आ, का हिस्सा है उन्होंने अप्रूव कर रखा हो and they are committed to their to perform their respective performance obligations. And उसके बाद uh, जो आपके पार्टीज राइट है वो आइडेंटिफाई हो रखे हों, पार्टीज पेमेंट टर्म्स जो हैं वो आइडेंटिफाई हो रखे हों for the exchange of goods और सर्विसेज। एंड जो Contract हो वो कमर्शियल सब्सटेंस का हो, आ, कुछ मॉनेटरी टर्म से रिलेटेड हो, ये कह सकते हैं। And the fifth one is it is probable that the entity will receive collect the consideration to which it will be, and इस बात की सर्टेनिटी हो कि after the performance of services and the delivery of goods, promise goods, जो सर्विस प्रोवाइडर है, गुड सेलर है, उसको uh, ये सर्टेनिटी हो कि हाँ जी मुझे customer से जो है वो पैसे मिल जाएंगे। तो customer की इंटेंशन और customer की जो एबिलिटी है उसको यहाँ देखना होगा कि क्या वो आ, जिस एग्रीमेंट पे डिसाइड हुआ है कि वो इतने पेमेंट जो है वो करेगा after the performance, after the execution of service या after the transfer of goods, तो क्या वो उतनी पेमेंट कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। सपोज, uh, मैं आज किसी, uh, पार्टी के साथ एक, uh, समझौते पे हस्ताक्षर करता हूँ कि हाँ मैं आपको, uh, 5000, uh, सोप्स जो हैं वो प्रोवाइड करूँगा एंड, uh, इसके बदले में आप जो है मुझे 50,000 देंगे, but, uh, after the delivery of goods मुझे रियलाइज़ होता है कि नहीं, मेरे जो, uh, जो मेरे customer है उसकी फाइनेंशियल कंडीशन उतनी ठीक नहीं है एंड उससे जो मुझे रियलाइज़ हो पाएँगे वो सिर्फ 30,000 ही रियलाइज़ हो पाएँगे। तो जो मेरा Revenue Recognition है वो पोस्टपोन हो जाएगा up to the amount which I, uh, I am going to receive from the, uh, customer, that is, uh, 30,000। Now अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। तो <clears throat> there are certain points for the consideration जो हमें ध्यान में रखने होंगे। Uh, if a contract with the customer meets the criteria, contract inception के टाइम पे अगर क्राइटेरिया जो है वो मीट हो जाते हैं तो, उम, एक एंटिटी को, अ, दोबारा रीअसेस करने की ज़रूरत नहीं है कि, अ, वो क्राइटेरिया मीट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, unless there is some significant change in facts and circumstances. Similarly अगर, अ, customer के साथ जो Contract है वो हमारे जो 5 पैरामीटर्स हमने पिछले स्लाइड में पढ़ा था उसको फुलफिल नहीं करते हैं, तो इन that case also जो एंटिटी है वो कंटिन्यू करेगी ये देखना कि in the later stage whether these criterias are subsequently met और नॉट। तो, उम, ये दूसरा, अ, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो ध्यान में रखने की ज़रूरत है। Third one is, when a contract with the customer does not meet the criteria, जब Contract जो है वो, अ, उन 5 पैरामीटर्स को फ-, फुलफिल नहीं कर पाता है, बट जो एंटिटी है उसको, अ, जो अमाउंट है, अमाउंट ऑफ कंसिडरेशन है वो, वो रिसीव कर लेती है, अ, customer से, then in that case the entity shall recognise the consideration received as revenue only when either of the following events are occurred. तो suppose <coughs> sorry, at the time of inception of contract आपको लगता है कि ठीक है, अ, क्राइटेरिया मेट हो रहे हैं, but, um, in the later stage आपको पता चलता है कि नहीं, आपके जो क्राइटेरियाज हैं वो मेट नहीं हो रहे थे एंड आपको जो पेमेंट है for the execution of service और for the transfer of goods वो रिसीव हो गई है, तो आप जो है जो सर्विस प्रोवाइडर है और जो गुड्स सेलर है वो उसे, अ, रिकॉग्नाइज कर लेगा, उम, एज अ रेवेन्यू ओनली अगर दो कंडीशंस जो हैं वो सेटिस्फाई हो जाती है। तो सबसे पहली कंडीशन है कि एंटिटी के पास जो है वो कोई भी परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन जो है वो बचे ना हो एंड जो भी उसने, अ, जो भी उसको, जो भी उसका तय दाम एक डिसाइडेड हुआ था एग्रीमेंट के टाइम पे, वो उसको मिल गया हो और वो नॉन रिफंडेबल हो। एंड सेकेंड वन इज जो Contract है वो पूरी तरह से ख़त्म हो गया हो एंड कंसिडरेशन जो रिसीव हुई है वो नॉन रिफंडेबल हो। तो इस केस में अगर ऐसा कोई केस आता है तो Ind AS 115 के जो हम Five Step Model पढ़ने वाले हैं उनको लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। इस केस में जो आपका सर्विस प्रोवाइडर है वो सीधा अपनी बुक्स में जो है वो जो भी अमाउंट ऑफ द कंसिडरेशन अगर उसे रिसीव होता है और लेटर ऑन ये पता चलता है कि जो Contracts हैं, जो Contract है वो सर्टेन क्राइटेरियाज को मीट नहीं कर रहा है, बट जो Contract है वो टर्मिनेट हो चुका है और जो कंसिडरेशन है वो नॉन रिफंडेबल है, तो उसको एज अ रेवेन्यू जो है वो अपनी बुक्स में शो कर ही देगा। नाउ मूविंग ऑन, अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। कुछ कुछ पॉइंट्स जो हैं वो हमें ध्यान रखने के लिए ज़रूरी हैं, तो उन पॉइंट्स को आगे भी कंटिन्यू करते हुए अगली स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। तो अनलेस अनटिल आपको कंसिडरेशन रिसीव नहीं होती है customer से, तो आप इस अमाउंट को जो है वो एज अ लाइबिलिटी ही शो करेंगे अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट में और ये मान के चलेंगे कि आपकी अभी लाइबिलिटी खड़ी है। अगर आपकी जो कंडीशंस हैं पॉइंट सी में वो अकर नहीं होती हैं या जो क्राइटेरिया है वो सब्सिक्वेंटली मेट नहीं करता है, सब्सिक्वेंटली मेट कर जाता है पॉइंट बी में, जैसा कि पिछली स्लाइड में मेंशन करा हुआ है। Now depending on the facts and circumstances relating to the contract, the liability recognized represents the entity's obligation to either transfer goods or services in the future or refund the consideration received. In either case, the liability shall be measured at the amount of consideration received from the customer. तो आगे चलते हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ते हैं, कॉम्बिनेशन ऑफ Contracts। तो क्या होता है कि जनरली एक टाइम पे हमारे पास बहुत सारे Contracts होते हैं जो कि सिमिलर परफॉर्मेंस रिलेटेड होते हैं, जिसको हम <clears throat> या जो एक ही टाइम पे एग्जीक्यूट होते हैं with related parties of the customer या customer के साथ ही। तो आ, कुछ क्राइटेरियाज होते हैं, अगर वो फुलफिल हो जाते हैं तो हम उन सभी कॉम्बिनेशन ऑफ Contract को जो है वो एक सिंगल Contract मान लेते हैं। तो आइए चलिए देख लेते हैं कि वो क्राइटेरियाज क्या-क्या होते हैं जो कि फुलफिल होना चाहिए। Contracts are negotiated as a package with a single common objective. उन जो भी कॉम्बिनेशन ऑफ Contracts है उनका जो मेन गोल है या मेन ऑब्जेक्टिव है वो सेम ही है। एंड जो अमाउंट ऑफ कंसिडरेशन है to be paid in one contract depends on the price और परफॉर्मेंस ऑफ द अदर। और जो तीसरा है वो है the goods और services promised in the contracts are a single performance obligation. तो ये तीन क्राइटेरिया हैं वो फुलफिल होने चाहिए। एंड इससे रिलेटेड जो भी प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हैं ये मैं uh, बहुत ही जल्द अपनी वीडियो में uh, अगली वीडियो में कवर करूँगा, ताकि ये आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो इन क्वेश्चंस के साथ जो है वो अच्छे से बूस्टअप हो जाएं और आपको एग्ज़ाम टाइम में या आपको आगे चल के कोई दिक्कत ना हो as far as the understanding of these concepts are concerned. So moving on, तीन क्राइटेरिया फुलफिल होने चाहिए वो मैंने आपको बता दिया है। uh, <clears throat> जैसा कि uh, वो तीन क्राइटेरियाज क्या थे, वो तीन क्राइटेरियाज थे contract is negotiated at same at the same time, और सेकेंड वन इज कि दे आर इंटर रिलेटेड। एक कॉन्ट्रैक्ट, एक परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन के, एक परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन जो है वो दूसरे परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन पे जो है वो डिपेंड करेगी। And the third one is they are they are coordinated as a single package contract. So ये तीन कंडीशंस जो हैं वो फुलफिल होती हैं तो हम उस कॉम्बिनेशन ऑफ Contracts को जो है वो एक ही मान लेते हैं। अब चलते हैं इम्पोर्टेंट uh, एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक की तरफ जो है Contract Modifications. तो Contract Modifications किन किन केसेस में हो सकता है दो पार्टीज़ के बीच में? अगर आपका चेंज इन स्कोप हो, आपने जो डिसाइड किया था एग्रीमेंट के टाइम पे कि ये ये चीज़ें होनी चाहिए और थोड़े टाइम के बाद आपको पता चलता है कि नहीं, सिनेरियो बिल्कुल चेंज हो गया है, उसके अकॉर्डिंग जो है वो हमारे जो एग्रीमेंट है उसको चेंज होने की ज़रूरत है, तो चेंज इन स्कोप या इन्फ्लेशन रेट बढ़ गया जिसकी वजह से आपका जो प्राइस है या कुछ परफॉर्मेंस एब्लिगेशंस जो उस टाइम पे आइडेंटिफाई नहीं हो पाई थी Contract एग्जीक्यूट करने के टाइम पे, लेकिन बाद में पता चलता है कि नहीं ये परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशंस भी इम्पॉर्टेंट हैं, तो उस केस में जो है वो Contract आपका मॉडिफाई हो सकता है या दोनों केसेस में आपका जो Contract है वो मॉडिफाई हो सकता है। A contract modification exists when the parties to a contract approve a modification that creates new or existing changes, enforceable rights and obligations of the parties to the contract. तो ये सब आप फॉर द थ्योरेटिकल पर्पस आप ये सब पढ़ सकते हैं एंड इससे रिलेटेड प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो हैं वो मैं uh, बहुत ही जल्द कवर करने वाला हूँ ताकि आपको uh, इन कॉन्सेप्ट को समझने में और भी आसानी रहे। जो Contract Modification है, just like the original contract, वो आ, एक राइटिंग में भी हो सकता है या ओरल एग्रीमेंट में भी हो सकता है या एक जो कस्टमरी बिजनेस प्रैक्टिसेस है बिटवीन टू पार्टीज उस बेसिस पे भी एग्जीक्यूट हो सकता है। नाउ अगर either of the parties of the contract have not approved a contract modification, कोई भी अगर जो पार्टी टू Contract है वो अप्रूव नहीं करती है Contract Modification, then the entity shall continue to apply this standard to the existing contract. जो कि पुराना Contract था आपका, जो इससे पहले वाला Contract था, उसी के बेसिस पे जो है वो uh, इस स्टैंडर्ड को जो है वो अप्लाई करेगा until the Contract Modification is approved. So एक समराइज्ड व्यू देख लेते हैं इसका कि क्या रहेगा। सपोज आपका Contract जो है वो Contract Modification जो है वो अप्रूव्ड हो जाता है एंड एक केस है कि आपका Contract Modification जो है वो अप्रूव्ड नहीं होता है। तो अगर आपका Contract Modification जो है वो अप्रूव्ड नहीं होता है, देन उस केस में हम <coughs> ये स्टैंडर्ड जो है वो अप्लाई नहीं करेंगे Contract Modification पे unless until it is approved in the later stage. But अगर वो अप्रूव्ड हो जाता है उसके बाद भी हमें कुछ खास बातों का ध्यान रखना होगा और ये देखना होगा कि आ, क्या कुछ अलग वेदर सम डिस्टिंक्ट गुड्स या फिर कुछ नई सर्विसेज जो है वो ऐड हुई हैं उसमें, एंड जो उसका प्राइस है वो आज के करंट प्रिवेलिंग मार्केट प्राइस से जो है वो रिलेट करता है या इक्वेट करता है फुली या नहीं करता है। तो ये देखना ज़रूरी है कि जो आप प्राइस के केस में मॉडिफिकेशन अगर कर रहे हैं तो वो जो प्राइस है वो करंट प्रिवेलिंग मार्केट प्राइस से इक्वली रिलेट कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर इन केस वो नहीं कर रहा है then the Contract Modification will not be approved और यही माना जाएगा कि पुराना Contract जो है वो ही एग्जीक्यूटेड है अभी तक। एंड इन केस uh, जो आपका प्राइस है वो newly current prevailing market rate से बिल्कुल इक्वेट करता है तो हमें देखना होगा कि हमें उसे एज अ सेपरेट Contract जो है वो अकाउंट करना होगा। और अगर वो नहीं करता है देन इन दैट केस हमें ये चेक करना होगा कि जो रिमेनिंग गुड्स और सर्विसेज है वो जो इनिशियली हमने ट्रांसफ़र किए थे या इनिशियली हमने परफॉर्म किए थे उससे अलग है या नहीं। अगर वो अलग हैं तो यस, हम उसे जो हमारा एग्जिस्टिंग Contract है उसको टर्मिनेट कर देंगे और एक नया Contract जो है वो हमें एग्जीक्यूट करना होगा। और अगर ऐसा नहीं है या वो सेम गुड्स हैं या सेम ही परफॉर्मेंस ऑफ सर्विसेज है तो हमें उसे as a part of original Contract जो है वो ऐड कर लेना होगा। तो मेरी इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको स्टेप वन ऑफ Ind AS 115 जो है वो क्लियर हुआ होगा, या अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं इस सेशन से रिलेटेड तो आप अपनी क्वेरीज को कमेंट बॉक्स में एड्रेस कर सकते हैं इस वीडियो के। एंड इससे रिलेटेड कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस जो है वो मैं कवर करने वाला हूँ अपने नेक्स्ट लेक्चर में, ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स जो है वो बहुत अच्छे से ब्रश अप हो सके एंड आपको ना एग्ज़ाम्स में बल्कि अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में भी अगर ये स्टैंडर्ड अप्लाई करना है तो कोई दिक्कत ना आए। तो मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड आपके कोई भी सुझाव हों या आपके कोई भी क्वेरीज हो, आप प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। Thank you so much.